इस वीडियो में हम लोग दो मुद्दे पर बात करेंगे। पाँच वर्ष संविदा पर रखने के बाद से परमानेंट करने की जो नियम लाया जा रहा है उसके संदर्भ में क्या कुछ अपडेट है। साथ ही इस मुद्दे पर बात करेंगे कि उत्तर प्रदेश में अगली प्राथमिक शिक्षक भर्ती कब आएगी, इसके संदर्भ में एक आधिकारिक बयान जारी किया गया है। तो यदि आप भी इन दोनों मुद्दों से प्रभावित हो रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण हो सकता है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं Career Bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। स्क्रीन पर आप एक लेटर देख पा रहे होंगे जो कि 11 सितंबर 2020 को लिखा गया था। इसका विषय आप पढ़ सकते हैं, वर्ष 2017 से अगस्त 2020 तक सरकारी संविदा आउटसोर्सिंग के माध्यम से युवाओं को दी गई नौकरियों के संबंध में सूचना उपलब्ध कराए जाने के विषय में। दोस्तों, जो संविदा वाला कॉन्सेप्ट लाया जा रहा है वह 2017 के बाद से जितनी भी भर्तियां कंडक्ट कराई गई हैं समूह ख और समूह ग की, उन सभी में ये संविदा वाला कॉन्सेप्ट लागू होगा। इसका मतलब आप समझ लीजिए, जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापकों की भर्ती कंडक्ट हुई थी वो भी और उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती भी इसके दायरे में आ जाएगी। इसके अलावा जो भी ख और ग की भर्तियां हुई थी उत्तर प्रदेश में, वह सभी इसके दायरे में आने वाली हैं। काले कानून को लेकर के पूरे उत्तर प्रदेश में भारी विरोध दर्ज कराया जा रहा है। दूसरी आर्टिकल आप देख सकते हैं, बेरोजगारी के खिलाफ प्रदर्शन। युवा जहां प्रदर्शन कर रहे थे नौकरियों को लेकर के और पाँच साल samvida niymavali को लेकर के, वहां पर पुलिस प्रशासन के द्वारा लाठीचार्ज भी की गई है। स्क्रीन पर आप इसके संदर्भ में आर्टिकल देख पा रहे होंगे। इलाहाबाद की ये सभी खबरें हैं। दिनांक 17 सितंबर 2020 को माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का जन्म दिवस था और पूरे देश भर में एक बात पर चर्चा हो रही थी, वह राष्ट्रीय बेरोजगार दिवस। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, भारत में ये नंबर वन पर ट्रेंड कर रहा था nationalunemplomentday. और अगर बात की जाए पूरे वर्ल्ड वाइड यानी पूरे की विश्व में, तो ये तीसरे नंबर पर ट्रेंड कर रहा था। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। अब बात करते हैं इसका असर क्या हुआ है। तो माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी के ऑफिस के द्वारा एक ट्वीट किया गया है दिनांक 18 सितंबर 2020 को सुबह के पौने ग्यारह बजे के आसपास। यहाँ पर देख सकते हैं, सीएम श्री माननीय योगी आदित्यनाथ जी ने सभी विभागों को रिक्त पदों का विवरण उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा है कि बीते साढ़े तीन वर्ष में संपन्न तीन लाख पदों पर चयन प्रक्रिया के अनुरूप आगामी तीन माह में भर्ती प्रक्रिया संचालित करते हुए छह माह में नियुक्ति पत्र वितरित किए जाएं। अब आते हैं प्राथमिक शिक्षक भर्ती के संदर्भ में। तो जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि उत्तर प्रदेश शासन के द्वारा माननीय सुप्रीम कोर्ट में एक हलफनामा दायर करके यह सूचना दिया गया था कि इनके पास लगभग इक्यावन हज़ार के आसपास प्राथमिक शिक्षकों के पद रिक्त हैं। तो निश्चित तौर पर वहां पर पद खाली हैं और जैसा कि माननीय योगी आदित्यनाथ जी ने बोला है तीन महीने में भर्ती प्रक्रिया शुरू करने के लिए, तो हो सकता है कि आपकी भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी जाए, लेकिन ये जुमला साबित होगा या फिर वाकई इस पर कार्रवाई होगी, ये भविष्य के गर्त में है। क्योंकि जिस प्रकार से बेसिक शिक्षा मंत्री श्री सतीश द्विवेदी जी ने पहले ही ये स्टेटमेंट दे दिया है कि जब तक उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती कंप्लीट नहीं हो जाती है तब तक नई शिक्षक भर्ती नहीं लाई जाएगी।
इसके अलावा इसमें बहुत से पेच हैं, क्योंकि जो नई शिक्षक भर्ती आएगी वो नए सेवा शिक्षा सेवा नियमावली के अंतर्गत ही आएगी, जिसका गठन अभी पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं हुआ है। जब उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती में रिजल्ट की घोषणा की गई थी, तब भी माननीय मुख्यमंत्री जी ने एक हफ्ते में नियुक्ति पत्र देने की बात कही थी, जो कि मामला चार महीने से लटका हुआ है माननीय सुप्रीम कोर्ट में। तो अब आप समझ सकते हैं कि जब एक हफ्ते में माननीय मुख्यमंत्री जी ने बोला था तो चार पाँच महीने से अधिक का समय हो चुका है। अब मुख्यमंत्री जी तीन महीने में भर्ती प्रक्रिया शुरू करने की बात कर रहे हैं और छः महीने में नियुक्ति पत्र देने की बात कर रहे हैं। तो आप इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि अब नियुक्ति पत्र कितने समय में मिल सकती है। जिस प्रकार से बेरोजगारी के मुद्दे को लेकर के युवा सरकार को घेर रहे हैं, उसको देखते हुए ये बयान लाया गया है, क्योंकि निश्चित तौर पर उत्तर प्रदेश में 2022 में चुनाव होने हैं और अभी बिहार में इलेक्शन है, जिसको देख करके सरकार भी अब चेत गई है कि अगर इस समय नहीं जागे तो अगले चुनाव में उनका भी वही हाल होगा जो कि पिछली सरकारों का होता रहा है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।